हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। देखिए यहाँ पर Allahabad high court group D के एग्जाम के लिए दोस्तों इंग्लिश की स्टेज सेकंड के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन है जो कि पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। प्रैक्टिस सेट नंबर फर्स्ट है दोस्तों इंग्लिश के लिए, तो 25 नंबर आपके पक्के होंगे ज़रूर अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो, और मेहनत कर लीजिए इस एग्ज़ाम के लिए क्योंकि बहुत ही अच्छा एग्ज़ाम है आपका ये स्टेज सेकंड के लिए। चलिए, अगर आप अभी तक हमसे नहीं जुड़े हैं तो नीचे रेड कलर की सब्सक्राइब के बटन को दबा करके हमसे जुड़ सकते हैं। बगल में बेल आइकन आपको दी गई होगी, इसको दबाने से सारे लेटेस्ट अपडेट जो भी मैं अपलोड करता रहता हूँ वो आपको वीडियो टाइमली मिल जाएंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए डायरेक्शंस दी गई हैं 96 और 97 नंबर क्वेश्चन के लिए। What do the bold words indicate, choose from the alternatives give in questions. 96 number question है और इसमें ये जो आई विल है ये बोल्ड वर्ड्स दिया गया है, improve my standard of English this year. तो दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा आप कमेंट करके मेरे को बताइए, ठीक है, क्योंकि ये जो बोल्ड वर्ड है इसके लिए हम कौन सा वर्ड इन चारों में से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। थ्रेट दिया गया है, कमांड है, रिक्वेस्ट है, प्रॉमिस है। तो यहाँ पर जो सुटेबल होगा, देखिए पढ़ने में ही समझ में आ जाता है कि promise improve my standard of English this year, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा, प्रॉमिस यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आते हैं 97 नंबर क्वेश्चन के लिए, मे द स्कूल प्रॉस्पर। तो दोस्तों प्रॉस्पर का मतलब क्या होता है, पहले तो ये समझ लीजिए कि प्रॉस्पर का मतलब होता है समृद्धि, ठीक है। तो यहाँ पर जो होगा सही ऑप्शन क्या हो सकता है दोस्तों, ये आप मेरे को कमेंट करके बताइए कि सही ऑप्शन क्या होगा, ए बी सी डी, इनमें से सही ऑप्शन क्या होगा। देखिए इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो आपका होगा wish, wish the school prosper, ठीक है, wish the school prosper. Next आते हैं दोस्तों, डायरेक्शंस दिए गए हैं यहाँ पर 98 टू 99 क्वेश्चंस के लिए, choose the correct sentence in questions. दोस्तों या, यहाँ पर आपको चार सिंपल से क्वेश्चन दिए गए हैं, आ, सेंटेंस दिए गए हैं और इन सेंटेंस में से सही करेक्ट सेंटेंस कौन सा है ये आपको जज करना है। तो दोस्तों देख लीजिए अच्छे से, चलिए मैं एक बार बोल देता हूँ तो आप लोग समझ जाएंगे। यहाँ दिया गया I hear a knocking at the door, I am hearing, I am hearing a knock at the door, I hear a knock at the door, I hear the knocking at the door. तो दोस्तों इसमें सही ऑप्शन क्या होगा आपका, देखिए I hear a knocking at the door, ये तो आपका सही नहीं होगा, ठीक है। I hear, I am hearing a knock at the door, ये भी आपका यहाँ से नहीं सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है option number C, I hear a knock at the door, ये आपका यहाँ से सही हो सकता है, ठीक है। आई हियर, डी ऑप्शन दिया गया है, I hear the knocking at the door, तो ये भी आपका यहाँ पर नहीं सही होगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ठीक है ना। I hear a knock at the door, मतलब इसका मतलब है मुझे दरवाजे पर नॉक सुनाई देता है, ठीक है, ये सही सेंटेंस होगा। 99 में आते हैं यहाँ पर, ऑप्शन ए है this dress does not fit me, this dress does not fit me. Next है this dress does not fit on me. तो यहाँ पर प्रीपोजिशन यूज़ की गई है जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। This dress does not fits me, यहाँ पर दोस्तों वर्ब अब आपकी सही यूज़ नहीं हुई है। This dress does not fitting me, दोस्तों यहाँ पर भी वर्ब सही यूज़ नहीं है, ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा। नेक्स्ट आते हैं, देखिए पढ़ने में ही समझ में आ जाता है और आपको सेंटेंस अच्छे खासे आते हैं तो आप यहाँ पर जो करेक्ट सेंटेंस अभी फाइंड किया है वो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। डायरेक्शंस दिए गए हैं हंड्रेड और वन हंड्रेड वन क्वेश्चंस के लिए। Sentence are give given with, आपको यहाँ पर क्या करना है, given with blanks to be filled, filled करनी है, एफ आई बी है, with an appropriate word out of the four alternatives choose the correct words. दोस्तों यहाँ पर चार वर्ड्स दिए गए हैं, इसके लिए सुटेबल करेक्ट वर्ड क्या होगा? Of any kind is demoralising. तो दोस्तों डिमोरल, डिमोरलाइजिंग का मतलब होता है, बोल सकते हैं मनोबल बोल सकते हैं, यहाँ पर डिमोरलाइजिंग का मतलब मनोबल बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा, अगर हम एडिक्शन का यूज़ करते हैं, यहाँ पे एडिक्शन का यूज़ करते हैं तो हो जाएगा कोई भी लत मनोबल जो है वो गिराने वाली है, ठीक है, सेंटेंस का ये मतलब होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका जो ए है वो इसके लिए सुटेबल है। नेक्स्ट आते हैं एक सौ एक में, माय फ्रेंड सीज, मेरा फ्रेंड कहता है that he drinks tea because it is the best in world. तो दोस्तों टी क्या है, एक पीने का पदार्थ है। तो यहाँ से क्या सही हो सकता है, आपको क्या लगता है? देखिए मेरा दोस्त कहता है कि वह दुनिया की सबसे आ, अच्छी या दुनिया का सबसे अच्छा पीने का पदार्थ है, तो आपका क्या हो जाएगा, ब्रेवरेज, यानी पीने का पदार्थ क्या होता है, बेवरेज ही होता है, पेय पदार्थ जिसको बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर 102 नंबर से लेकर 105 नंबर के क्वेश्चन, डायरेक्शंस दी गई है। पिक आउट क्या करना है, ऑड वर्ड्स करने हैं, जो इन चारों में से एक वर्ड कोई ऑड होगा, अलग होगा, जिन जो समान नहीं होगा, अर्थ समान नहीं होंगे, ठीक है, कहीं ना कहीं उसके दूर दूर तक अर्थ जो है वो समान नहीं होंगे। That does not belong to the set, वो सेट को बिलोंग नहीं करता होगा। ये चार ऑप्शंस दिए गए हैं। 102 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, कमेंट करके बताएँ कि इन चारों में से वन ऑड वर्ड कौन सा है। दोस्तों किल मतलब होता है मार डालना, मर्डर मतलब मार डालना, स्लॉटर मतलब मारना, ठीक है। तो यहाँ पर आ, मारने का स्लॉटर होता है, ठीक है ना, तो ये भी कहीं ना कहीं ये कैसे हैं? सिमिलर वर्ड मीन्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हो जाएगा option number D pass away हो जाएगा। पास अवे मतलब क्या होता है? गुजारना होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा? ऑड वर्ड हो जाएगा। 103 में आते हैं, यहाँ दिया गया लॉक है, फिर नॉक है, शट है, बोल्ट है। दोस्तों लॉक मतलब होता है बंद करना, ठीक है। शट मतलब बंद करना, ठीक है। लॉक मतलब ताला लगाना, शट मतलब भी बंद करना, बोल्ट मतलब होता है बोल्ट लगाना, यानी उसको क्या कर देना, किसी चीज़ को जोड़ना या बंद करना, ठीक है। नॉक मतलब होता है कि दस्तक देना, खटखटाना, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या सही होगा? बी सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर एब्जर्ड दिया गया है, क्रेजी है, डफ्ट दिया है और एलियन दिया गया है। तो इन चारों में से सही ऑप्शन क्या होगा? इन चारों में से दोस्तों सही ऑप्शन क्या होगा, कमेंट करके बताएं। देखिए एब्जर्ड का मतलब क्या होता है? एब्जर्ड मतलब होता है बेतुका, ठीक है। और डफ्ट का मतलब होता है बेधड़क, क्रेजी मतलब होता है पागल बोल सकते हैं, और एलियन मतलब हो गया विदेशी, ठीक है, जो अपने देश का ना हो, विदेशी हो। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आते हैं 105 नंबर क्वेश्चन में आते हैं। यहाँ पे ग्लोरियस दिया है, सबलाइम दिया है, एडजस्ट दिया है और यहाँ पर ब्लेस दिया है। तो सही ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे, कमेंट करें और बताएं दोस्तों सही ऑप्शन क्या होगा। देखिए ग्लोरियस मतलब होता है यशस्वी हो जाता है, ठीक है। और सबलाइम का थोड़ा सा अटपटा वर्ड होता है, इसको बोलते हैं उदात्त, ठीक है। ब्लेस्ड मतलब होता है धन्य है, ब्लेस अगर होता तो उसका मतलब हो जाता है कि आशीर्वाद देना, लेकिन यहाँ पर ब्लेस्ड दिया है तो मीन्स चेंज यानी धन्य है हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो थोड़ा सा अलग है, ऑड है, तो ऑप्शन नंबर सी एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आते हैं, डायरेक्शंस दी गई हैं 106 नंबर से 110 नंबर के क्वेश्चंस की। Choose the correct antonyms. Antonyms यानी यहाँ पर आपको क्या करना होगा, जो विपरीत अर्थी होंगे उन्हें चूज करना होगा। The words given in bold letter, जो बोल्ड लेटर आपको यहाँ पर इस प्रकार से दिए गए हैं। क्या है? एनोनिमस है। एनोनिमस 106 नंबर में दिया गया है। एनोनिमस का मतलब होता है, एनोनिमस का मतलब होता है दोस्तों गुमनाम। गुमनाम मतलब जो अनजान हो उसको बोल सकते हैं। तो डिस्परेट होगा नहीं, एक्सपर्ट आपका होगा नहीं इसका एंटोनिम्स, और रिटर्न भी नहीं होगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा आपका, तो हो जाएगा नोन। नोन मतलब जो होता है जिसे आप जानते हो, ठीक है। तो गुमनाम और नोन मतलब अनजान और नोन, यानी ये कैसे हो गए, दोनों अपोजिट वर्ड जैसे हो गए, एंटोनिम्स इसका ये होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लग रही हो, क्वेश्चंस पसंद आ रहे हो तो दोस्तों आप कमेंट करके बता सकते हैं मुझे, क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे हों और वीडियो अच्छी लग रही हो तो। देखिए यहाँ पर दिया गया है कर्टेल दिया गया है, कर्टेल, कर्टेल मतलब होता है घटना। तो कर्टेल का सही ऑप्शन क्या होगा, इन चार ऑप्शंस में से आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कर्टेल मतलब क्या होगा। देखिए कर्टेल मतलब होता है घटना, तो इसमें से आपको समझ में आ रहा होगा सॉल्टेन मतलब तो छोटा ही हो गया, क्लोज मतलब वो भी बंद हो गया, सही नहीं है उसके लिए। इंटेल मतलब ये भी आपका ऐसे ही हुआ, छोटा, ठीक है। तो घटना और यहाँ पर हो गया लेंथन, लेंथन मतलब होता है बढ़ना, तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा इसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों 108 नंबर क्वेश्चन में, यहाँ पर दिया गया पॉजिटिव दिया गया है, तो इसमें पॉजिटिव का मतलब होता है चौकस, सॉरी चौकस नहीं, पॉजिटिव का मतलब आपका होता है यहाँ पे आ, दंडात्मक होता है, सॉरी, ठीक है। पॉजिटिव मतलब होता है दंडात्मक, तो दंडात्मक मतलब दंड जिसको दिया गया हो या दंडात्मक बोल सकते हैं। तो यहाँ पर लार्ज दिया गया है, तो ऐसा एंटोनियम्स इसके लिए सुटेबल नहीं है, ये इसका एंटोनियम नहीं है, ठीक है ना। लार्जर भी नहीं होगा आपका यहाँ पर, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका हो जाएगा, क्यों? क्योंकि इसका मतलब होता है आपका ये तो दंडात्मक हो गया, ठीक है। और रिवॉर्डरिंग मतलब होता है किसी को पुरस्कृत किया जा रहा है, ठीक है, तो पुरस्कृत हो गया यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर ये तो दंडात्मक और यहाँ पर पुरस्कृत मतलब किसी को पुरस्कृत किया जा रहा है, पुरस्कृत यानी रिवॉर्ड दिया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका सही ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं 109 नंबर में, तो यहाँ पे मार्सी दिया गया है, मार्सी का सही ऑप्शन क्या होगा? देखिए मर्सी का मतलब क्या होता है पहले तो समझ लीजिए। इसका मतलब होता है आ, धमक होता है, ठीक है, या हम इसको आ, इसी प्रकार से ही होता है। इसका जो मार्सी होता है ना, तो मार्सी का मतलब होता है धसाऊ भी बोल सकते हैं, धसाऊ होता है इसका मीन्स, ठीक है, धसाऊ बोल सकते हैं। तो वेट तो होगा नहीं आपका यहाँ पर, सॉफ्ट भी नहीं होगा, क्रिस्पी भी नहीं होगा यहाँ पे, ड्राई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ड्राई मतलब सूखा होता है, ठीक है ना, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ से सही। लास्ट क्वेश्चन है 110 नंबर, ये आपको कमेंट करके बताना है इसका सही क्या होगा। प्रोविडेंट का क्या होता है?
प्रोविडेंट मतलब होता है दोस्तों चौकस, ठीक है, प्रोविडेंट मतलब चौकस होता है। एनॉली दिया गया है यहाँ पर, एनॉली और रस है, रिमोट है और यहाँ पर डिसेबल्ड दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया है प्रोविडेंट मतलब चौकस, जो काफ़ी अच्छा खासा हो, चौकस हो, ठीक है ना। और देखिए यहाँ पर जो दिया गया है रस, तो रस का मतलब होता है भीड़, भीड़ मतलब भीड़ भाड़ जो बहुत ही क्राउडी एरिया हो, ठीक है, समझ रहे हो ना, भीड़ भाड़ जहाँ पे ज़्यादा हो तो वहाँ पर तो आदमी चौकस नहीं रह पाएगा ना। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी सही होगा, ठीक है, बी आपका यहाँ पर सही होगा, रस। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको अच्छे से टॉपिक की मिलने वाली है, तो बिल्कुल हमसे जुड़े रहें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।